यहाँ मैंने चावल का बोरी लिया है, आपके पास चावल का है, गेहूँ का है, कोई सा भी आप बोरी ले सकते हो। लेने के बाद हमें क्या करना है कि इसको देखिए, जो ये नीचे का साइड है इसको पहले हम कट कर लेते हैं। तो कट कर लिया है। अब देखिए अंदर की तरफ जो फोल्डेड साइड है इसको हम सीधा कर लेंगे, सही कर लेंगे। अब हमें देखिए तीन इंच की पट्टियाँ यहाँ पे कट करनी है। आप अगर थोड़ी चौड़ी पट्टी ले तो ले सकते हैं और अगर आपको थोड़ा पतला रखना है तो पतला भी यहाँ पे आप ले सकती हैं। तो चलिए इसकी जितनी भी पट्टियाँ कट होती है उतना हम कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास में जैसे कि गेहूं का बोरी रहता है वो भी आप इकट्ठा करके रख लीजिए। आपके पास पॉलीथीन भी बहुत सारी पड़ी होगी वो भी आप इकट्ठा कर कर रख सकते हैं, क्योंकि मैं आगे वीडियो में इस तरह के ही आइडिया शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो अब देखिए जितना भी यहाँ पे पट्टियाँ मैंने कट कर रही है, अब क्या करेंगे, ऊपर का जो ये पार्ट है उसको हम अलग रख देंगे। तो चलिए अब हम इसका यूज़ कैसे करेंगे। तो पहले देखिए हमें एक एक करके इस तरह से इसको ओपन कर लेना है पूरी पट्टियों को, देखिए इस तरह से। तो ये बहुत सारी पट्टियाँ हमारी बनके तैयार है। चलिए अब हम क्या करेंगे, तो करना क्या है, देखिए जो एक पट्टी हमने ली है उसको हम देखिए इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर दोनों को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें क्या करना है कि इसको हमें अच्छे से सीलना है। तो बड़ी सुई में ऊन डाल लीजिए आप और देखिए थोड़ा आपको राउंड कर लेना है यहाँ पे, देखिए इस तरह से। तो क्या होता है कि देखिए किसी को डोरी की ज़रूरत होती है, जो रस्सी होती है वो ज़रूरत होती है, लेकिन हम सीधा इसी से बना के आपको दिखाने वाले हैं और आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगा। आपके घर में कई तरीक़ों से उसको यूज़ कर सकती हैं। तो करना क्या है, देखिए यहाँ मैंने बड़ी सुई में ऊन डाली है। अब देखिए आप चाहे तो धागे को मतलब ऊन को आप डबल रख सकते हो या फिर सिंगल रख सकते हो। थोड़ा देखिए आप जब सिलोगे तो आपको दिक्कत होगी, क्योंकि ये ऊन अगर हम लंबा ले लेते हैं तो बहुत ज़्यादा ये उलझता रहता है। तो आपको क्या करना है कि अगर डबल लोगे तब होगा, तो आपको सिंगल ये कर लेना है ताकि ये उलझे ना। अब देखिए मैं इस तरह से इसको राउंड करती जा रही हूँ और एक हल्का हल्का इसमें प्लेट भी डाल रही हूँ, देखिए आप देख सकते हो। तो ये एक राउंड शेप हो जाएगा, देखिए इस तरह से। देखिए इस तरह से हमें करते रहना है राउंड राउंड और सिल सिलाई करते रहना है।
देखिए इस तरह से हम अंदर की तरफ पट्टियों को पहले सेट करते रहेंगे और इसके ऊपर देखिए राउंड राउंड करते रहेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, क्योंकि मैं इस तरह के यूज़फुल आइडिया शेयर करूँगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रख ले, ताकि जो भी वीडियो मैं आपको डालूँ वो सबसे पहले आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अब देखिए क्या करना है कि यहाँ मैं दो तीन बार इस तरह से राउंड कर ली हूँ और इसको सिल रही हूँ। तो आपको भी क्या है, पहले आप छोटा राउंड करिएगा, उसके बाद में आप उसके बाहर से पूरा करते रहिएगा और सिलते जाइएगा। और देखिए पट्टी को भी क्या है कि आपको अंदर की तरफ फोल्ड करते रहना है ताकि एक फिनिशिंग लुक आ जाए। देखिए इस तरह से। और फ्रेंड्स, इस तरह के बैग बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए बास्केट जो होती हैं उनका हम अलग-अलग तरीक़ों से अपने घर में यूज़ कर सकते हैं। तो हम हमारे घर में जो बेकार इस तरह के पॉलीथीन पड़े हैं, कैरी बैग, कुछ का भी आप बना सकते हो। तो यहाँ देखिए अब क्या करना है कि मैं थोड़ा-थोड़ा इसको राउंड करते जा रही हूँ और अब मैं इसको ऊपर की तरफ थोड़ा हम करेंगे। तो आप देखिए क्या है कि इस तरह से आपको करते रहना है, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो, जहाँ से भी देख रहे हो, उस गांव शहर का नाम ज़रूर से लिखिएगा। तो यहाँ देखिए हमें अंदर की तरफ पहले इसको मोड़ना है और फिर इसके ऊपर हमें इस तरह से सिलाई करती रहना है। ध्यान रहे कि फ्रेंड्स आपको देखिए सुई को अंदर की साइड से ही लेना है। देखिए मैंने इस तरह से इसको फोल्ड किया। अब देखिए सुई को हम बाहर से नहीं डालेंगे, हमें अंदर से ही इसको डालना है। देखिए एक ही साइड में हम इसको डालेंगे, तो इस बात का आपको पूरा ध्यान रखना है। देखिए पहले जब आप राउंड कर रहे थे स्टार्टिंग में तो इतना ज़रूरत नहीं था, चार पांच जब राउंड हो जाए तब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप ये लगाएं तो एक ही साइड में सुई रहनी चाहिए। जैसे कि मैं अंदर की तरफ डाल रही हूँ तो हमें सुई को अंदर की तरफ ही डालना है। देखिए इस तरह से। तो बहुत ही आसान है, सिंपल है इसे बनाना और उससे कहीं ज़्यादा ये सुंदर बन के तैयार होगा। दे देखिए अब यहाँ पे मैं इस तरह से पूरे को क्या करूँगी, राउंड करूँगी और सिलाई करूँगी। अब देखिए आपको मैं ये भी बता दूँ कि जब भी आप दूसरी पट्टी को जोड़े तो उस बात का आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि किस तरह से हम जोड़ने वाले हैं। तो देखिए थोड़ा सा और है, मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कैसे हम उसको जोड़ सकते हैं, ताकि क्या है कि उसका जो कॉर्नर होता है वो दिखे ना, क्योंकि दिखने से वो ख़राब लगता है।
देखिए कितना सुंदर बन के तैयार होगा। तो चलिए मैं इसको एक्स्ट्रा है वो उसको कट कर ली हूँ। अब चलिए मैं इस दूसरी पट्टी को कैसे जोड़ने वाली हूँ। देखिए आप देख सकते हो कितना बढ़िया ये बना है। तो अब देखिए इस तरह से हम इसको लगाएंगे और सिलेंगे। तो हमें अंदर की तरफ ही सुई को डालना है। देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि आपको नीचे में बिल्कुल भी नहीं रखना है। अब देखिए आपको ऐसा लगता है कि ये इसका साइज़ थोड़ा छोटा है तो आप उसका बड़ा बनाना चाहते हैं तो उसमें हल्का सा एक अंदर की तरफ प्लेट रहनी चाहिए। ऊपर का जो घेरा है, ध्यान रखिए कि ऊपर का जो साइड है उसमें हमें ना लगे कि हमने यहाँ पे प्लेट डाली है, तो उसी हिसाब से आपको हल्का सा अंदर की तरफ इसको फोल्ड कर लेना है। अब देखिए जहाँ पर आप फोल्ड करें वहाँ पर आप सील कर लीजिए इसको, यानी सिलाई कर लीजिए ताकि ये खुले ना। अब देखिए यहाँ पे मैंने इसको सी लिया है। चलिए अब मैं दूसरी यहाँ पे पट्टी लगा के आपको दिखा रही हूँ। देखिए किस तरह से लगाना है। पहले आपको दोनों साइड में इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आपको देखिए ये देखिए इस तरह से कर लिया और थोड़ा आप जमा लेंगे ताकि ये बार बार में खुले ना। अब देखिए यहाँ पे करने के बाद इस पट्टी को हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। देखिए इस तरह से, तो ये अब बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि यहाँ हमने पट्टी को अटैच किया है। तो चलिए इसी तरह से हम पूरे को कंप्लीट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो देखिए ये हमारा बनके तैयार है। कितना सुंदर ये दिख रहा है। आप चाहे जैसे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने धागे की रील डाली है, आप चाहे तो इसमें लहसुन प्याज भी डाल सकते हो। तो इस तरह से हम ये बना सकते हैं। आपको ये कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।